Hello everybody and welcome to my e-Lesson. मैं हूं आपका गुरु और आज मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी PowerPoint प्रेजेंटेशन में हम 3D Animation कैसे डाल सकते हैं। ये मैंने कुछ 3D Animation इसमें डाला हुआ है, आइए मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे ये आप फोटोग्राफ्स देख रहे हैं, ये एक्चुअल में 3D Animation हैं जो कि अभी मैं आपको रन करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो एक बार पहले हम डालना सीख लेते हैं, उसके बाद इसको फाइनली हम एक बार प्ले करके देखेंगे, या पहले प्ले करना पसंद करेंगे। चलो ठीक है, ये पहले एक बार इसको हम प्ले करते हैं। ठीक है, आइए इसको रन करके देखते हैं हम। ये देख रहे हैं यहाँ पे शार्क घूम रही है और यहाँ पे नंबर बदल रहे हैं, और सांप बाहर आ रहा है और ये साहब के पीछे शार्क चक्कर काट रही है <laughs> और वो छाता लेके खड़े हैं। और यहाँ पे ये साहब कुछ पतला होने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कुछ हो नहीं पा रहे हैं। तो ऐसी एनिमेशन आप भी डाल सकते हैं अपनी पीपीटी में, PowerPoint प्रेजेंटेशन में। उसको आसान बना सक बनाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। आइए देखते हैं कि कैसे होता है वो। सो, ये करने के लिए पहले आप एक नया स्लाइड ओपन करें और यहाँ पे इंसर्ट टेक्स्ट जहाँ पे करना है वहां पे आप इंसर्ट में जाके क्लिप आर्ट में जाएं और क्लिप आर्ट में सबसे पहले आपने ध्यान रखना है कि रिजल्ट शुड बी जो सेक्शन आपको दिख रहा है इसको आप क्लिक करें। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आते हैं, क्लिप आर्ट, फोटोग्राफ्स, मूवीज या साउंड। अगर आपको एनिमेशन ढूंढना है तो क्लिप आर्ट, फोटोग्राफ्स और साउंड्स को ऑफ कर दीजिए, अनचेक कर दीजिए और मूवीज को ऑन कर दीजिए। इसका भी सब मेन्यू डिवाइडेड है, लेकिन आप इसके अंदर से भी चुन सकते हैं चाहें तो। अदरवाइज आप इतना ही रखें तो बस है कि बस मूवीज यहाँ पे दिखता रहिए। इसको चेक करके रखें तो आपको यहाँ पे 3D मूवीज ही निकलेंगी या फोटोग्राफ्स 3D वाले ही निकलेंगे। और यहाँ पे आप इंश्योर करें कि ये वेब कलेक्शंस भी आपका सिलेक्टेड रहे सर्च इन ऑप्शंस में। ठीक है, और यहाँ पे हम अब कुछ भी चाहें तो टाइप कर सकते हैं। जैसे हम टाइप करते हैं स्नेक और क्लिक कीजिए गो पे। अब इसको कोई रिजल्ट नहीं मिला है। ठीक है, हम टाइप करते हैं बॉय, इसको भी कोई रिजल्ट नहीं मिला है। हम टाइप करेंगे सर्कल, इसको कोई भी रिजल्ट नहीं मिल रहा है। अच्छा, C Y C L E cycle, आ, ये भी नहीं मिल रहा है इसको। तो हमने और क्या क्या डाला हुआ है यहाँ पर, हम टाइप करेंगे शार्क, S H A R K, ये मिल जाना चाहिए। ये लगता है मेरे नेट में कुछ इशू है। खैर आप ऐसे इसको ढूंढ सकते हैं, हम जरूर निकालते हैं इसको। यार मैंने निकाला था इसको, सर्च करा था हमने, और सर्च एवरीवेयर पे क्लिक करते हैं, क्या गलत हो रहा है देखते हैं। हाँ अब लेके आया, मैंने एक्चुअली सिलेक्शन में थोड़ा गलती कर दिया था। अब आप यहाँ पे अगर देखें तो ये आइटम्स आएँगे, लोड हो रहे हैं। मेरा नेट कनेक्शन थोड़ा सा स्लो चल रहा है जिसकी वजह से ऐसा दिख रहा है ये। ओह, ये वाला देखिए, इस पे बस आप ऐसे क्लिक कर दीजिए और वो यहाँ पे आ जाएगा। ऐसे आप क्लिक कर सकते हैं इस पे एक बार तो ये इधर आ जाएगा ऑटोमेटिकली, और आप चाहें तो या इसको ड्रैग कर सकते हैं यहाँ पर। आप इनको रीसाइज भी कर सकते हैं। ये क्या हो गया है, आप चाहें तो इनको रीसाइज कर सकते हैं ऐसे, और इसको हम ड्रैग करके थोड़ा ऊपर लेके जाते हैं, इसको थोड़ा ड्रैग करके हम यहां पर लेके आते हैं। ऐसा एक ऑप्शन है, ये देखिए ऐसे, और इसको हम प्ले कर सकते हैं। अब जरा कुछ और जो हमने पहले नहीं ढूंढे थे उनको, पहले जो हमें नहीं मिले थे उनको वापस सर्च करते हैं, शार्क प्ले क्लिक करते हैं, और ये देखो ये शार्क का फोटोग्राफ आ गया यहाँ पर। आइए अब इनको प्ले करें एक बार। इनको ध्यान रहे कि ये प्ले आपका स्लाइड मोड में जाके ही होंगे, स्लाइड शो मोड में। तो हम स्लाइड शो मोड में जाते हैं। ये देखिए, ओहो ये टाइगर हमारा जंप मार रहा है, बढ़िया टाइगर है ये, ट्रेंड है एकदम, डोमेस्टिकेटेड एनिमल मेरी तरह। मेरी वाइफ भी जैसे बोलती है मैं वैसे जंप मारता रहता हूं। <laughs> सो, ये हमने सीखा कि हम क्लिप आर्ट में, क्लिप आर्ट में जाके 3D Animation कैसे हमारी एक PowerPoint प्रेजेंटेशन में डाल सकते हैं। और इनके साथ आप बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे फोटो है तो फोटो फ्रेम में जाके आप इनको फ्रेम्स वगैरह लगा सकते हैं। ये मेरा एक और वीडियो है जहां पे मैंने सिखाया हुआ है कि how to work with images in PowerPoint presentation, तो उसको आप देख सकते हैं। बहुत बेहतरीन वीडियो है, वो भी काफी कॉम्प्लिकेटेड चीजें मैंने उसमें सिखाई हुई हैं, तो वो भी आप उसमें देख सकते हैं। तो ये हमने देखिए टेस्ट करा यहाँ पे, उसको एक हमने इमेज दिया। सो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा कि how to add a 3D animation in your PowerPoint presentation. So अगले वीडियो तक के लिए have a wonderful day, happy learning.